कोलकाता नाइट राइडर्स और चिन्नाई सूपर किंग्स के बीच IPL 2023 का 33 मुकाबला इडन गार्डन में खेला गया इस मैच में वैसे तो सभी खिलाडियों ने अपना बेस्ट प्रदर्शन किया लेकिन कोलकाता में एक ऐसा सितारा चम का जिसकी उमीद किसी भी के रहाने की महराश्र के उसी अनुभवी बल्लेबास की जिसे सब ने फटा-फट क्रिकेट का खिलाडी समझने से इंकार कर दिया था लेकिन मौजूदा IPL में रहाने ना सिर्फ बल्ले से आग उगल रहे हैं बलकि टीम के लिए मैच विनिंग पारी भी खेल रही दरसल कोलकाता के खिलाफ मैच में आजनिक के रहाने ने दमदार प्रदर्शन किया और अर्ध शत किया पारी खेली उनकी इसी पारी के दम पर चिन्नाई ने 235 रनों का स्कोर बनाया रहाने ने 29 गेदों में 5 छक्के 6 चौके की मदद से नाबाद 71 रन की पारी खेली इस दोरान उनकी स्ट्राइक रेट 244.83 की रही उन्होंने अपनी पारी में 6 चौके और 5 बहतरीन छक्के भी जमाए रहाने की इसी पारी पर फैंस फिदा हैं और जम कर उनकी तारीव कर रहे हैं बात इस सीजन में रहाने की फॉर्म की करें तो IPL 2023 में रहाने का प्रदर्शन बेहत शांदार रहा है उन्होंने मौजूदा सीजन में अब तक 5 मैचों में करीब 200 के स्ट्राइक रेट से 209 रन बना लिये हैं सुरेश रहना के टीम से जाने के बाद रहाने नमबर तीन पर बल्लेबाजी के लिए आते हैं और विकेट पर टिकने के साथ तेजी से रन बटोर कर अपनी टीम को मजबूती प्रदान करते हैं शायद इसलिए भी उन्हें चिन्नाई का अगला रहना कहा जा रहा है क्योंकि वो टीम की जरूरत के मुताबिक खेल रहे हैं दरसल भारत के अनुभवी बल्लेबाज अजमीक के रहाने की पहचान एक प्रॉपर टेस्ट खिलाडी के रूप में होती रही है और IPL 2023 में रहाने का 2.0 वर्जन देखकर फैंस तो हैरान है ही साथ ही विपक्षी टीम के गेंदबाज भी अब रहाने के क्रीज पर आने से खौफ में आ जाते हैं कर दो कर दो है